नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ चावल के आटे और आलू से बहुत ही स्पेशल चटपटा नाश्ता की recipe, जो बच्चे या बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगी और इसे बनाने का तरीका एकदम simple है। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनाना शुरू करती हूँ। मैं इस चटपटा नाश्ता को बनाने के लिए ले रही हूँ यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। अब हमें आलू को मैश करना है तो मैं यहाँ पर एक कांटा वाला चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप आलू को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो हमें आलू को अच्छे से मैश करना है ताकि इसमें एक भी गुठलियाँ ना रहे। अगर गुठलियाँ रह जाएगा तो इसे बेलते वक्त परेशानी आएगी। तो हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें डालेंगे आटा। तो मैं यहाँ पर दो करछी चावल का आटा डाल रही हूँ, यानी आधा कटोरी। आप इसके जगह अरारोट पाउडर, गेहूँ का आटा भी मिलाकर बना सकते हैं। अब बस आटे में चुटकी भर नमक डालेंगे और इसको बिना पानी डाले अच्छे से गूँथेंगे। तो इसमें पानी का ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि आलू में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, तो ये उसी से गूँथा चला जाएगा। अगर आपको लगे कि इसमें और आटा लगेगा तो आप इसमें ऊपर से डाल सकते हैं और इसे हमें एक नॉर्मल सा डो बनाकर तैयार करना है। तो हमने यहाँ पर आटे गूँथ लिए हैं। अब इसे दो बड़ा लोई तोड़ लेंगे। तो आटे को दो भाग में तोड़ लेंगे। अब एक बड़ा सा टुकड़ा लेंगे और इसका एक लोई बना लेंगे। तो इसको इस तरह से तलहटी पर रखकर अच्छे से घुमा लेंगे। तो मैं यहाँ पर दोनों लोइयाँ बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब इसको फटाफट से बेल लेते हैं। तो बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़केंगे और इसमें अच्छे से लगा लेंगे। तो लोई में परथन अच्छे से लगा लेंगे। अब इसको बेलेंगे। तो इसको हल्के हल्के हाथ से अच्छे से बेलेंगे और इसे उठाते हुए दोनों साइड से एकदम बढ़िया से बेल कर तैयार कर लेंगे। मैं इसको ना तो बहुत ज़्यादा मोटा बेली हूँ और ना ही बहुत ज़्यादा पतला, तो मैं इसे मीडियम में बेल कर तैयार किए हैं। अब एक कांटा वाला चम्मच लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से दबाते हुए डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। अब साइड का एक्स्ट्रा आटा इस तरह से काट कर हटा देंगे। तो दोनों साइड से इस तरह से आटा को काट कर निकाल देंगे, जो भी एक्स्ट्रा आटा है। अब इसका दो इंच चौड़ा पट्टी काटेंगे। तो इसका लंबा लंबा चार पट्टी बना लेंगे। अब इसका फिर से दो इंच लंबा पट्टी काटेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो इसे हमें लंबा इस तरह से काटना है। तो सारे पट्टी इसी तरह से काट कर तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर इसको कुछ इस तरह से काट कर तैयार किए हैं। अब एक पट्टी लेंगे और इसको इस तरह से मोड़ेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार और इसे मोड़कर दिखाती हूँ। तो बिल्कुल इस तरह से इसको एक तरफ से पकड़कर बीच में मोड़ेंगे और इसे मोड़ते हुए रोल कर देंगे बिल्कुल इस तरह से। तो बाकी के सारे रोल इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा रोल बनकर तैयार हुआ है। आप इसको चाहे तो तेल में भी फ्राई करके खा सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया स्नैक्स बनकर तैयार होगा। अब मैं यहाँ पर पानी गर्म होने के लिए रख दी थी। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। जब पानी उबलने लगे तब हम इसमें ये सारा स्नैक्स डाल देंगे। अब इसको हल्का इस तरह से हिला देंगे। तो हमें बस इसे दो मिनट तक ही पकाना है। तो हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, दो मिनट में ये अच्छे से पक जाएगा। तो इसमें एक उबाल आ गया है। अब गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए ये दो मिनट में ही अच्छे से पक गया है। अब इसको छान लेंगे। तो इसे इस तरह से छान कर छन्नी में निकाल लेंगे। अब इसको ठंडा पानी में डाल देंगे ताकि ये ओवर कुक ना हो। अब इसको पानी में इस तरह से अलग कर देंगे। तो सारे को अलग कर देंगे और इसे अब पानी में दो मिनट तक रहने देंगे। अब सभी को एक एक कर निकाल लेंगे। तो सारा को इस तरह से एक एक कर निकाल कर किसी प्लेट में रख लेंगे। तो बिल्कुल इस तरह से। तो चलिए अब चलती हूँ गैस की तरफ। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें तेल या घी डाल देंगे। तेल गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर, साथ ही में मैं डाल रही हूँ एक टमाटर को भी बारीक काट कर। अब दोनों चीज़ को एक मिनट पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ मसाला डालेंगे। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी पाउडर और मैं इसमें आधा चम्मच चाट मसाला भी डाले हैं। अब इन सारे चीज़ को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटो केचप। अगर आपके पास ब्लैक सॉस हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। इन सारे चीज़ को मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा प्याज का पत्ता और थोड़ा सा नमक। तो हमने पहले भी नमक डाले हैं तो उसी हिसाब से नमक डालेंगे। अब इन सारे चीज़ को मिक्स कर लेंगे। हमने मसाला को बहुत ज़्यादा नहीं पकाए हैं, बस दो से तीन मिनट ही पकाए हैं। अब इसमें डाल देंगे हमने जो उबाल कर स्नैक्स रखे थे वो। डालने के बाद अब इसे एक से दो मिनट तक मसाला के साथ पका लेंगे। अब हम लास्ट में डालेंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब धनिया को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा बहुत ही स्वादिष्ट tasty एकदम चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। अगर आपके बच्चे स्नैक्स खाने का जिद कर रहा है तो आप इसको झटपट बनाकर दे सकते हैं। ये बहुत ही tasty बनकर तैयार होता है।